हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी Aanganwadi बहनों का फिर से एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं poshan tracker app 20.6 जो लेटेस्ट नया update आया हुआ है, जिसमें डेली photoupload करने में आपको GPS या लोकेशन को ऑन किस प्रकार से करना है। कई बार कुछ समस्याएँ होती हैं, जैसे आप फ़ोटो जैसे ही कैप्चर करती हैं और फ़ोटो कैप्चर में ब्लू कलर के कैमरे वाले आइकन को जैसे ही आप क्लिक करती हूँ, कैमरा ओपन करती हैं, तो वहाँ पर Aanganwadi की लोकेशन या फिर GPS GPS ऑन करने के लिए ऑप्शन आ जाता है वहाँ से, और उसके पहले फ़ोटो कैप्चर नहीं होती है। तो आपको GPS या अपने Aanganwadi के स्थान की लोकेशन को किस प्रकार से ऑन करना है एवं अपने poshan tracker app में लोकेशन Aanganwadi की किस प्रकार से update करना है, इसके बारे में जानकारी देने वाली हूँ। तो आप सभी वीडियो में लास्ट तक बनी रहें तथा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। सबसे पहले आपको अपने पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और डेली ट्रैकिंग वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। इसके बाद जैसे ही आप इस पर क्लिक करती हैं तो यहाँ पर AWC status में आपको खोलने पर क्लिक करना होता है और ओके करना होता है। तो यहाँ पर इस तरह से ओपन लिखा आ जाता है। इसके बाद दूसरा कार्य हमें करना होता है महत्वपूर्ण, नो यहाँ पर not captured लिखा है तो यहाँ पर हमें AWC मतलब Aanganwadi सेंटर की फ़ोटो खींचना होता है। तो यहाँ पर हमें सिंपली not captured पर क्लिक कर देना होता है। इसके बाद हम कैमरे पर क्लिक करते हैं और अपनी फ़ोटो क्लिक करते हैं कैमरे से। तो देखिए यहाँ पर हम जैसे ही फ़ोटो क्लिक करते हैं तो यहाँ पर महत्वपूर्ण कार्य है लोकेशन का। यदि आपकी मोबाइल में लोकेशन ऑन होगी तभी आपकी photoupload होगी और वह फ़ोटो सबमिट होगी, कैप्चर भी हो जाएगी और आपकी फ़ोटो सफलतापूर्वक सबमिट भी हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको दो महत्वपूर्ण कार्य करना है। पहला कार्य आपको करना है कि आपको यह देख लेना है कि अपने मोबाइल में लोकेशन ऑन है या नहीं अपने मोबाइल की। तो लोकेशन ऑन करने के लिए आपको ऊपर के मेन्यू को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इस तरह से क्लिक करेंगी तो देखिए यहाँ पर लोकेशन का ऑप्शन है, लोकेशन को आप ऑन कर देंगे यहाँ से। जैसे ही आप लोकेशन ऑन करेंगे इसके बाद आप ब्लू आइकन वाले कैमरे को ओपन करके अपनी Aanganwadi की गतिविधियों की फ़ोटो को कैप्चर कर सकती हैं। इसके बाद दूसरा आपको महत्वपूर्ण कार्य यह करना है कि आपने जो लोकेशन पहले update की थी वह पुरानी लोकेशन थी, तो अभी आपको एक बार फिर से अपने Aanganwadi की वास्तविक लोकेशन को update कर देना है। तो आपको मोर वाले ऑप्शन पर जाना है। इसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है। तो देखिए नीचे से तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन है update AWC लोकेशन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करती हैं तो यहाँ पर AWC Aanganwadi सेंटर की लोकेशन आपने जो update की होगी वह update की दिनांक यहाँ पर होगी। जैसे यहाँ पर देखिए 4 अप्रैल 2024 डला हुआ है।
तो और यहाँ पर सक्सेस भी लिखा हुआ है। तो देखिए अप्रैल में जो लोकेशन है वह update की गई थी, तो अभी हमें पुनः एक बार फिर से update कर लेना है और यह update जो हम कर देंगे इसके बाद हमें दोबारा update करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए you are at Aanganwadi centre now, यदि आप अपने Aanganwadi में हैं तो आपको यहाँ पर यस पर क्लिक कर देना है। और आपको यस पर क्लिक करने से पहले आपको फिर से यह चेक कर लेना है कि आप आपके मोबाइल का GPS या फिर आपकी लोकेशन ऑन है या नहीं, और नहीं है तो आपको ऊपर के मेन्यू बार में आपको अपनी लोकेशन या GPS को ऑन कर लेना है। तो जैसे ही आप ऑन करेंगी और फिर इस यस पर यहाँ पर क्लिक कर देंगी तो आपके Aanganwadi सेंटर की लोकेशन पुनः update हो जाएगी। तो इस तरह से आपको अपनी GPS लोकेशन को update कर लेना है। जैसे ही आप update कर लेंगी तो आपकी कोई समस्या नहीं होगी, सफलतापूर्वक कैप्चर हो जाएगी फ़ोटो और सबमिट भी हो जाएगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें एवं अपनी अन्य बहनों में वीडियो को शेयर अवश्य करें।